हाय एवरीवन, मेरे एक व्यूअर्स ने सवाल किया था कि मैडम मेरी जो पेशेंट है उसको बार बार मिसकैरेज हो जाता है, गर्भधारण तो हो जाता है, डेढ़ दो महीने तक बच्चे में धड़कन भी रहती है, पर ढाई महीने के बाद या तीन महीने में जाके हमारा बच्चा खराब हो जाता है, धड़कन रुक जाती है, मिसकैरेज हो जाता है, पता नहीं चलता है कि क्या रीजन हो रहा है। तो क्या हमारी जो पेशेंट है उसको Duphastone या फिर डाइड्रोबून टैबलेट देना चाहिए जो 10mg की आती है? तो यस, आपकी जब दोबारा प्रेगनेंसी हो या दोबारा आपकी वाइफ गर्भ धारण करे तब आपको डॉक्टर को बताना है स्पेशली कि हमारे इतने बार मिसकैरेज हो चुके हैं। अगर किसी को बार बार ये प्रॉब्लम रहती है तो प्रेगनेंसी खराब होने से बचाने के लिए Duphastone टैबलेट बहुत ही असरदार दवाई है। इसको डॉक्टर के सुपरविजन में देते हैं, कितनी मात्रा में देना है। ये डाइड्राबून के नाम की जो टेबलेट है 10mg में अवेलेबल रहती है। इसको जरूरत पड़ने पे सुबह दोपहर शाम तीन टाइम भी दे सकते हैं, पर सभी पेशेंट को नहीं देते हैं। तीन टाइम पेशेंट को तब देते हैं या तो पेशेंट गर्भधारण करने वाली है या फिर पेशेंट को ब्लीडिंग चालू हो गई, ये कंफर्म हो चुका है कि पेशेंट प्रेग्नेंट हो गई, पेशेंट को पेट दर्द हो रहा है, लेबर पेन टाइप हो रहा है, कमर दर्द हो रही है, ऐसा लग रहा है कि बच्चेदानी का मुंह खुलने वाला है, उस दौरान तीन टाइम देते हैं। और अगर पेशेंट को कोई प्रॉब्लम नहीं है, बच्चे में हार्ट बीट आ गई, तो फिर ओडी यानी कि एक टाइम भी लेते तो भी सफिशिएंट रहती है। तो Duphastone टैबलेट बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा रिजल्ट इसका है, कई सारे पेशेंट को देते हैं, पर जरूरत रहे तो ही देना है, अपनी मर्जी से Duphastone कभी भी यूज नहीं करना है। धन्यवाद।